नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज हम बात करेंगे उन सभी बच्चों के लिए जो BSc Agriculture या तो करने वाले हैं या उनका कंप्लीट हुए एक या दो साल या तीन साल हो चुके हैं और पिछले कई लंबे समय से एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं कि हमें या तो मास्टर्स करना है या किसी एग्जाम को क्रैक करने एक अच्छी जॉब को हासिल करना है। जी हां दोस्तों, बिल्कुल मैक्सिमम स्टूडेंट जब एक ग्रेजुएशन कर लेता है तो वो यही सोचता है कि कैसे मैं किसी एक अच्छी जॉब को हासिल कर सकता हूं, और उस जॉब को हासिल करने में उसको काफी लंबा टाइम कई बार निकल जाता है। और इवन दो जब वो तैयारी कर रहा होता है तो उसको कई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है कि मैं कंटेंट कहां से पढ़ूं, किस कंटेंट को पढ़कर, किस किताबों को पढ़कर मैं इस एग्जाम को क्रैक कर सकता हूं। या आपके लिए सबसे बड़ी मेजर प्रॉब्लम आती है कि हम जब तैयारी करते हैं तो हमने सारे एफर्ट्स दिए थे लेकिन एक साल के बाद भी हमारा कोई एग्जाम नहीं निकल पाता है, तो हम फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं और उसके बाद सोचते हैं कि यार ऐसा कैसे हो सकता है, मैंने तो अपना हंड्रेड परसेंट दिया था फिर भी मैं इस एग्जाम को क्रैक क्यों नहीं कर पाया। तो आज इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं इस पूरे सेशन में आपको देने वाला हूं। आपको डेफिनेटली इस वीडियो के बाद फील होगा कि हमारी शायद कहीं कोई कमी रही होगी या फिर हम लोग शायद इस पार्ट में लैग कर रहे हैं और उस पार्ट को आप लोग दुरुस्त करके और अपने एग्जाम को निकाल सकते हो। यह मेरा वादा है आप लोगों के साथ। तो सबसे पहले इस एग्जाम के बारे में डिस्कशन करने के लिए आपको बताना चाहता हूं कि जो Agriculture के जितने भी एग्जाम है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की बात करोगे, NABARD की बात करते हो, NABARD ग्रेड ए है या आपका IBPS-AFO है या हमारा किसी भी स्टेट का Agriculture का एग्जाम है, चाहे वो आपका एडीओ का एग्जाम है, agriculture development officer, agriculture officer, RAO है या कोई भी आपका एसएडीओ है, हर एक एग्जाम के अंदर Agriculture का जो सिलेबस आता है वो क्या रहता है उसको समझने की जरूरत है आप लोगों को। तो देखो, मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि सबसे पहले आपको यह अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि हमारे जितने भी Agriculture के एग्जाम है उनके अंदर ये आपका जो पार्ट रहता है वो कहीं ना कहीं आता है, लेकिन हां इनमें से कुछ टॉपिक या कुछ सब्जेक्ट होते हैं जो शायद किसी एग्जाम में एक्सक्लूड कर देंगे और बाकी एग्जाम में इंक्लूड कर देंगे। जैसे मैं NABARD की बात करता हूं, एएफओ की बात करता हूं, एनएससी की बात करता हूं या आपका यहां पर, अ, सीडब्ल्यूसी की बात करता हूं, तो इन एग्जाम के अंदर आपका सिलेबस कॉमन रहता है। और आपका जैसे हरियाणा एडीओ की बात की जाए, इनके अंदर भी सिलेबस कॉमन रहता है। यूपीएससी में भी जा रहे हो आप लोगों का सिलेबस कॉमन रहता है। अब यहां पर आपका कुछ एग्जाम जैसे कि एफसीआई की बात करेंगे तो एफसीआई में इनमें से कुछ सब्जेक्ट को निकाल दिया जाएगा, या आपके जो स्टेट Agriculture Exams होते हैं उनके अंदर एक या दो सब्जेक्ट को निकाल दिया जाता है। अब वहां पर ज्यादातर जो निकालने वाले सब्जेक्ट होते हैं वो ये दो होते हैं, Animal Husbandry और फिशरीज। इन दो सब्जेक्ट को किसी किसी एग्जाम में इंक्लूड नहीं किया जाता बाकी जितने भी सब्जेक्ट आपके यहाँ पर लिखे हुए हैं ये हर उस एग्जाम में आते हैं जो भी आप Agriculture का एग्जाम देने जा रहे हो, उसमें प्रत्यक्ष रूप से यानी कि आपका डायरेक्ट क्वेश्चन या इनडायरेक्ट क्वेश्चन आपको इन सब्जेक्ट से देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब यहां पर क्या है, सबसे पहले आपका General Agronomy या जनरल Agriculture की बात जो करते हो आप लोग, उसी के साथ में जो आपकी फील्ड क्रॉप की कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस, चाहे वो आपका पल्सेस है, सीरियल्स है या ऑयल सीड्स है या कमर्शियल क्रॉप्स है, उनको कैसे कल्टीवेट किया जा सकता है, उनको कल्टीवेट करने के लिए हमें किस किस प्रकार की प्रैक्टिसेस की आवश्यकता होती है, वो आपका रहेगा। Modern Concepts of Agronomy यानी कि जिसके अंदर organic farming, precision agriculture, sustainable agriculture, इस प्रकार के ड्राईलैंड Agriculture, ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आप लोग पढ़ते हो, या फिर हम लोग इसके अंदर वीड साइंस जो आपका पार्ट है वो भी हमारा इसी के अंदर कवर किया जाता है। तो इसका मतलब यह है कि यहां से आपका एग्रोनॉमी का पार्ट कवर हुआ। उसके बाद में हम लोग बात करते हैं Plant Physiology की। Plant Physiology में प्लांट आपका कैसे तैयार होता है, प्लांट की मेटाबॉलिक एक्टिविटीज क्या है, प्लांट के अंदर फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, ये सब आपका इसके अंदर आता है, हार्मोन्स है ना। नेक्स्ट हमारी बारी आती है जी Seed Science & Technology, क्योंकि आपका बीज बहुत इंपॉर्टेंट है Agriculture के अंदर। जब आप किसी भी ऑफिसर एग्जाम को मतलब क्रैक करने जा रहे हो तो आपका बेसिक यूनिट से लेके एडवांस यूनिट तक सब चीजों को कवर करना पड़ता है, और यही हम लोग गलती कर लेते हैं। हम ऐसी चीजों को पढ़ते रहते हैं जो कि आप लोगों के लिए शायद उस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं है, लेकिन क्या है कि हम इस दुनिया के अंदर ना चकाचौंध में फंस चुके हैं। जैसे हम लोग इंस्टाग्राम और यूट्यूब में कैसे एक छोटी सी वीडियो के चक्कर में फंस जाते हैं, उसी प्रकार से यहां पर भी आप लोग कई बार जो है ट्रैप हो जाते हो। आप लोग सोचते हो कि सिलेबस जो है वो आपका यही आएगा, यही क्वेश्चन आएगा, और हम उन्हीं पार्ट के ऊपर ज्यादा फोकस करते रहते हैं, और जो इनका आधार होता है, जो इनका बेस होता है, हम उनको छोड़ देते हैं। अभी भी आप में से कुछ बच्चे तो इग्नोर करना चाहेंगे कि ये तो हमें पता है, नहीं, आपको वाकई में जो इसका बेस है, जो इसका फाउंडेशन है, वो हमें नहीं पता है। हम इस फाउंडेशन को तैयार बहुत लंबे टाइम से नहीं कर रहे हैं, और यही एक सबसे बड़ी गलती है हम लोगों की कि हमारा एग्जाम जो है क्रैक होते होते रह जाता है। हम इन सब्जेक्ट को जानते जरूर हैं, लेकिन इनको जो है कई बार इग्नोर कर देते हैं, या सोचते हैं कि ये तो इंपॉर्टेंट नहीं है, या सोचते हैं कि ये कैसे इंपॉर्टेंट हो सकता है, और ये तो बहुत ही आसान है, ये तो मैं कल कर लूंगा, ये मैं बाद में कर लूंगा, ये तो मैं लास्ट में जाते टाइम रिवाइज कर जाऊंगा, और वही चीज आपकी एग्जाम में आ जाती है। और हम लोग सोचते हैं कि यार हमारा सिलेक्शन कैसे नहीं हुआ, ये तो मुझे बहुत आसानी से आता था। एग्जाम के अंदर भी यही होता है एग्जैक्टली। क्या होता है कि हम लोगों ने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया, एग्जाम सेंटर से बाहर आए, दोस्त के साथ डिस्कशन किया, अरे ये क्वेश्चन का ये था, इसका तो आंसर गलत हो गया यार, ये तो मुझे आता था। और यही कारण होता है क्योंकि एग्जाम क्रैक करने में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है कि हमारे जो फंडामेंटल्स होते हैं, हमारे जो बेसिक्स होते हैं, हम उनको क्लियर नहीं कर पाते। तो मेरा मानना यह है कि आपके ये जो सब्जेक्ट होते हैं, चाहे Plant Physiology है, Seed Science है या Agrometeorology है, ये हमारे फंडामेंटल्स को क्लियर करते हैं एग्रोनॉमी के लिए, Horticulture के लिए, Plant Breeding के लिए, क्योंकि यहां से आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्लियर होती है। और हम लोग सोचते हैं कि ये सब्जेक्ट कहां पर इंपॉर्टेंट होगा यार, इसके रिलेटेड तो बात करने की भी आवश्यकता नहीं है। लेकिन एक्चुअल में मैं बताना चाहूंगा कि काफी चीजें होती है जो इन सब्जेक्ट से भी रिलेट करके आपके एग्जाम में आती हैं और हम लोग इन्हीं सब्जेक्ट को क्या कर देते हैं, आपका इग्नोर कर देते हैं, जो हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है। फिर बारी आती है जी Soil Science, क्योंकि देखो आपका जो Soil Science का सब्जेक्ट है ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। जैसे हमारा क्रॉप प्रोडक्शन कर रहे हैं तो क्रॉप प्रोडक्शन कहां करेंगे, क्या बिना मिट्टी के क्या फसल उगाई जा सकती है? नहीं उगाई जा सकती। क्योंकि Agriculture का मतलब क्या है, Agriculture का मतलब है आप लोग क्रॉप प्रोडक्शन करते हो या उसके साथ में एलाइड एक्टिविटी, जैसे कि आपका Animal Husbandry हो गया है ना, जिसमें हम लोग एनिमल्स को रेयर करते हैं, या आपका, आ, हनी बी प्रोडक्शन करते हैं, मशरूम कल्टीवेशन करते हैं। तो इनमें ज्यादातर अगर आप लोग फाइंड आउट करोगे तो आपको पता चलेगा कि मिट्टी किसी भी फसल को उगाने के लिए, किसी ट्री को उगने के लिए एक बहुत ही फंडामेंटल और बेसिक यूनिट रहती है। उसको सपोर्ट देने के लिए, उसको हर एक न्यूट्रिएंट और वाटर अवेलेबिलिटी करवाने के लिए, उसको वहां पर एक प्रकार से एक आपका उन रूट्स को एक स्पेस देने के लिए वहां पर मिट्टी एक इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है। देखो Agriculture, Agriculture का मतलब सारा क्रॉप प्रोडक्शन का है ना, तो उसी के रिलेशन में जितने भी सब्जेक्ट डाइवर्सिफाइड फॉर्म में हमारे सामने आ रहे हैं उनको हमें समझना पड़ेगा कि किस प्रकार से वो एक क्रॉप को प्रोड्यूस करने में हमारे लिए इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। और उसी में आपका जो मिट्टी है, Soil Science है, वो हमें पूरा गाइड करता है कि ये वाकई में हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है कि नहीं हो सकता। फिर हमारा Horticulture, horticulture is not only a single और minor subject, it is about the कैसे हम लोग फ्रूट का प्रोडक्शन करते हैं, कैसे हम लोग सब्जियों का उत्पादन करते हैं, कैसे हम लोग जो है फलों के साथ साथ फूलों का उत्पादन करते हैं, और वहां से आपका एक्स्ट्रा इनकम जनरेट कर सकते हैं एक खेत से। और ये हमारे लिए क्यों आज इंपॉर्टेंट होता जा रहा है, क्यों हम लोगों जो है आपका यहां पर फसलों के साथ साथ Horticulture की इंपॉर्टेंस हमारे लिए सामने आ रही है। और साथ में बात करेंगे तो Plant Pathology और आपका Agricultural Entomology, जिनको हम लोग प्लांट प्रोटेक्शन के नाम से जानते हैं ना, कि कैसे आपकी फसलों को बचाया जा सकता है अगर उसके ऊपर किसी प्रकार की गंभीर बीमारी आ जाती है या उसके ऊपर कीट या पतंगों का अगर अटैक हो जाता है तो कैसे हम लोग फसलों को बचा सकते हैं और कैसे उसके ऊपर कंट्रोल मेजर फॉलो किए जा सकते हैं ताकि वहां से आपका जो है इफेक्टिवली मैनेज किया जा सके। उसके बाद में बात करेंगे तो Agriculture Engineering, Animal Husbandry, Fisheries Science, ये आपके वो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स होते हैं जहां से आपको ये समझाना चाहिए कि एक प्रकार का, अब देखो Agriculture Engineering में ये बोलूंगा कि आपका Field Crops के साथ भी एसोसिएटेड है। बोलोगे सर कैसे? देखो आपको अगर लैंड को तैयार करना है तो आपको मशीनों की आवश्यकता होगी, और मशीनों की स्टडी किसमें पढ़ते हैं हम लोग? आपकी Agriculture Engineering में पढ़ते हैं भाई। तो यहां पर इंपॉर्टेंट है कि जो Agriculture Engineering है वो हम लोग कैसे इसमें यूटिलाइज कर सकते हैं और इसका क्या इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जो हमारे लिए इसमें एग्जाम में आ सकता है। फिर हमारी बारी आती है जी Animal Husbandry और Fisheries Science. मैं ये बोलूंगा कि ये जो सब्जेक्ट है वो आपके बिल्कुल एलाइड सेक्टर के सब्जेक्ट है, और यहां से आपको ये समझना चाहिए कि ये जो सब्जेक्ट आपके होते हैं यहां आपको जो है फोकस करना पड़ता है कुछ एक एग्जाम के अंदर, जैसे एएफओ या फिर NABARD में तो यहां से पक्का क्वेश्चन आता है, आरआरबी एसओ में पक्का क्वेश्चन आता है। तो यहां से आपको इस पार्ट को तैयार करना है जब इस एग्जाम में, जैसे एमएससी एंट्रेंस में आप लोग जाते हो, प्री पीजी में आप लोग जाते हो, वहां पर क्या होता है, ये एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं यहां से। तो आपको यह समझना पड़ेगा कि आपने जो बीएससी के टाइम पर पढ़ा, जब आप ग्रेजुएशन कर रहे थे तो उस टाइम पर किस किस सब्जेक्ट को आपने पढ़ा है, वहीं से क्वेश्चंस आपके आ जाएंगे। हाँ, कुछ सब्जेक्ट आपके जो है एक पर्टिकुलर एग्जाम में अवॉइड कर दिए जाते हैं, लेकिन मेरा यह मानना है कि आप लोग ऐसा तो करोगे नहीं कि मैं एक ही एग्जाम के ऊपर टिका रहूंगा, दूसरा किसी एग्जाम को देने ही नहीं जाऊंगा। तो मेरा यह मानना है कि ये वो सब्जेक्ट है जो बहुत ही माइनर तरीके से अगर इनको अच्छे से पढ़ा जाए तो बहुत अच्छे से तैयार हो जाते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेते हैं और आपको जो एलाइड जो एग्जाम है उनको भी क्रैक करने में हेल्प मिलती है। तो इसलिए मेरा यह मानना है कि आपका ये जो सब्जेक्ट है, चाहे वो माइनर है, चाहे वो एलाइड है, चाहे वो Agriculture का मेन सब्जेक्ट है, हमें उन सभी के ऊपर आपका इक्वली फोकस करना है। फिर आपकी बारी आती है जी Agriculture Extension और Agriculture Economics, जो आपको गाइड करते हैं कि कैसे हम एक फार्मर की इनकम को इंक्रीज कर सकते हैं, कैसे नए रूल एंड रेगुलेशन को लेकर आ सकते हैं, कैसे नई स्कीम्स लेकर आ सकते हैं और उन स्कीम्स का फार्मर को क्या बेनिफिट दिया जा सकता है और कैसे ये स्कीम फार्मर के लेवल तक लेकर जा, जा सकती है और उनको गाइड कर सकते हैं। फिर बारी आती है जी Plant Breeding और बायोटेक। देखो Plant Breeding और बायोटेक वो सब्जेक्ट है जिनसे हम लोग एक नए आपका प्लांट को या नई टेक्नोलॉजी की मदद से आप आज प्रेजेंट टाइम में improved varieties, improved technology develop कर पाए हो और उससे आपका क्रॉप प्रोडक्शन को इंक्रीज करने में हेल्प मिली है। तो ये जो सारे सब्जेक्ट यहां पर सत्रह सब्जेक्ट हैं जो आपको Agriculture में हर हालत में तैयार करना पड़ता है। हम लोग ना नॉर्मली जब पढ़ते हैं तो एक छोटी सी बुक को उठाते हैं, हम सोचते हैं कि उससे एग्जाम में काम हो जाएगा। भाई मेरा ये मानना है कि आपका हर एक एग्जाम को क्रैक करने के लिए कई बार आपको अलग-अलग कंटेंट और अलग-अलग बुक्स पर रिलाई करना पड़ता है और तब जाकर वो एग्जाम आपका क्रैक होता है। और अगर आप इन सब्जेक्ट्स को, मेरे को लगता है कि अगर बेसिक से लेकर एडवांस तक एक बार समझ लेते हो तो उसके बाद आपके सामने कोई भी एग्जाम आ जाए, आपका कोई क्वेश्चन कभी वहां से नहीं छूट सकता। और यही भरोसा है आज तक। अगर मैं पिछले चार से पांच साल की बात करूं तो मैं हमेशा छाती ठोक कर बोलता हूं कि मैंने इस एग्जाम के अंदर अस्सी प्रतिशत क्वेश्चन को कवर किया। तो बोलने का कारण यह नहीं है कि मैं यहां पर कोई अतिशयोक्ति बोल रहा हूं और केवल बोल दिया। मैं आपको इवन तो बहुत बार तो बताता हूं कि चालीस प्रतिशत क्वेश्चन तो आपको यूट्यूब पर मैंने करवा दिए थे। तो उसका कारण क्या है? क्योंकि मैंने यहां पर क्या किया, हमारे टीम ने, केवल मैं, मैं अपनी बात नहीं करूंगा क्योंकि आप लोग कई बार इस चीज को समझते हो कि केवल एक टीचर ये कर सकता है, नहीं कर सकता। यहां पर हर सब्जेक्ट के जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपने लेवल पर जाकर उनको ये एक ही चीज की सजेशन दी जाती है पहले ही दिन कि आपको क्या करना है कि इन पूरे सब्जेक्ट को बेसिक से एडवांस तक तैयार करना है और आप लोग किस प्रकार से तैयार करते हो वो आपका काम है। तो अब ये जो टीचर्स कंटेंट बनाते हैं वो कहां से बनाते हैं और आप लोग उस कंटेंट को कहां से पढ़ सकते हो, ये मैं आपके सामने जरूर रखना चाहूंगा। सबसे पहले क्या है कि जो भी Agriculture का बच्चा होगा वो आपका इन एग्जाम की तैयारी करता है। जैसे आपका NABARD हो गया, IBPS-AFO हो गया, या आपका एमएससी एंट्रेंस का एग्जाम हो गया, प्री पीजी राजस्थान हो गया, बीएचयू एंट्रेंस हो गया, सीयूटी पीजी जिसके अंदर हमारा आ जाता है ना, असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर हो गया, या आपका एग्रीकल्चर ऑफिसर का एग्जाम है, Agriculture Extension ऑफिसर का एग्जाम है, या इफको, क्रिपको, एनएससी, सीसीआई, एफसीआई, सीडब्ल्यूसी, है ना, जितने भी आपके एग्जाम हैं, चाहे वो सेंट्रल लेवल के हैं, आपका स्टेट लेवल के एग्जाम है, इन सभी एग्जाम को तैयार करने के लिए आपको ये सारे के सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं। हाँ, कुछ एक एग्जाम के अंदर जैसे एफसीआई, सीसीआई की बात करेंगे तो इनमें आपके जो एलाइड सेक्टर के सब्जेक्ट मैंने बताए थे वो शायद आपके नहीं आते हैं। बाकी इनके अंदर ऐसा कोई भी आपका एग्जाम नहीं है जहां पर वो सारे के सारे सब्जेक्ट नहीं पूछे जाते हैं। जैसे एडीओ वगैरह में आप लोग बात करोगे तो शायद आपका वहां पर क्या नहीं आएगा, Horticulture नहीं आएगा, लेकिन वहीं पर आपका एचडीओ आ गया तो उसके अंदर Horticulture भी आ जाएगा। मतलब मेरा कहने का है कि आपका अगर वो कहते हैं ना कि कान पकड़ना है, वो हो सकता है कि इधर वाली साइड से पकड़ लो या फिर आप इधर से पकड़ लो, लेकिन पकड़ने का तरीका आपका वही कहीं ना कहीं पकड़ा वो कान ही जाएगा। उसी प्रकार से बोल रहा हूं कि पूरा सिलेबस आपको कवर करना पड़ेगा अगर आप अलग-अलग एग्जाम को देना चाहते हो, क्योंकि देखो एक एग्जाम के अंदर तो कई बार क्या होता है, पोस्ट, नंबर ऑफ पोस्ट कम आ जाती है। हम लोगों ने मेहनत भी की लेकिन शायद हमसे कोई मेहनत करने वाला ज्यादा था और वो हमसे आगे निकल गया। दूसरी बात हमारी ये होती है कि हम लोग मेहनत तो करें, हम लोग कोई भी एग्जाम आएगा हम उस एग्जाम को देने बैठ जाएंगे, हम उस एग्जाम को क्रैक कर देंगे। ये हमारे अंदर पोटेंशियल होना चाहिए, ये हमारे अंदर हिम्मत होनी चाहिए, ये हमारे अंदर जज्बा होना चाहिए, तब जाकर आप उस एग्जाम को निकाल पाते हो। सबसे पहले तो आपको अगर एग्जाम की तैयारी करनी है ना, तो आपके माइंड में ये चीज जरूर आनी चाहिए कि भाई देखो मैं इस एग्जाम की तैयारी करने चाह रहा हूं और मैंने इतना टाइम इस एग्जाम के लिए देना है और मैं वाकई में इस एग्जाम की तैयारी करके और इन एग्जाम को निकालने की कोशिश करूंगा। और मेरा एक ही यहां पर मकसद है कि एग्जाम को निकालना, और मेरे अंदर पोटेंशियल है, मेरे अंदर कैपेबिलिटी है, चाहे मेरे सामने कितनी भी प्रॉब्लम आ जाए, लेकिन मैं इस एग्जाम को निकाल के आपका दम ही लूंगा और इससे पहले मेरे को कभी आपका सुकून नहीं मिलेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि यहां पर जब भी आप एग्जाम की तैयारी करते हो तो उसके लिए एक से दो साल, मेरा हमेशा मानना है, मैं हमेशा आपको गाइड करता हूं कि जब भी आप गवर्नमेंट एग्जाम या कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उस एग्जाम की डटकर तैयारी करने का आपके पास ग्रेजुएशन के बाद एक से दो साल का टाइम होता है। उसके बाद अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप किसी भी प्राइवेट जॉब या पार्ट टाइम जॉब को पकड़ो और उसके साथ में अपने जो है एग्जाम की तैयारी करो, वरना क्या होगा, आपका दो साल के बाद आपका माइंड स्ट्रेस में आना स्टार्ट हो जाएगा और बड़ा डिफिकल्ट हो जाता है आपके लिए उस एग्जाम को क्रैक करना। समझ में आ रहा है मैंने क्या बोला? तो आप जब भी किसी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो तो मेरा यह मानना है कि थर्ड ईयर के बाद अगर आप बीएससी अभी कर रहे हो और आप थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर में हो तो उस टाइम पर लग जाओ अपने एग्जाम के लिए और <coughs> तभी आपका एग्जाम जो है वो निकालने में आपको हेल्प मिलेगी। अच्छा, कई, <coughs> कई बार बच्चे सोचते हैं कि मैंने जो एमएससी के Agriculture की जो तैयारी की है क्या वो मेरी बाकी एग्जाम में हेल्प करेगी? क्यों नहीं करेगी भाई, आपका सिलेबस सेम है ना, आप सिलेबस को उठाकर तो देखो, वहां पर बस बात इतनी है कि जो क्वेश्चन पूछने का तरीका है वो बदल जाता है, अदरवाइज आपका सिलेबस वही रहता है, उस सिलेबस के अंदर कोई कभी चेंज नहीं आता, कोई कभी बदलाव नहीं आता है। फिर हमारी बारी आती है जी, हम लोग किस किस कंटेंट को किन किन बुक्स को पढ़ सकते हैं। तो Agriculture Books और सोर्सेस की बात करूंगा तो आपके सामने यहां पर तीन वेबसाइट है, इन तीनों वेबसाइट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में, अ, प्रोवाइड करवा दूंगा, वहां से आप लोग जाकर उसको देखना। इसके अलावा अगर हम बात करें तो ये जो बुक है ये बेसिक Agriculture है। मैं ये नहीं कहूंगा कि केवल इन बुक से एग्जाम क्रैक हो जाएगा, नहीं, ये वो बेसिक Agriculture की बुक्स है जिनको आप में से अगर हम बात करें, जैसे यहां पर fundamentals of Agriculture by Arun Katiyar, बेसिक Agriculture नेमरा सुंदा की है, ट्रेजर ऑफ Agriculture है, Agriculture एट ए ग्लांस है। मेरा ये मानना है कि आप इनमें से कोई भी दो बुक, जैसे फंडामेंटल और ट्रेजर पढ़ लो, बेसिक और Agriculture एट ए ग्लांस पढ़ लो, आपके पास जो भी बुक इनमें से है आप उन बुक को जरूर परचेज करके उनको पढ़ना स्टार्ट करो। और मैं ये रिकमेंडेशन दूंगा कि इसके जो दोनों वॉल्यूम है उनको आप लोग जरूर पढ़ो, क्योंकि इनके अंदर एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको मिल जाएगी और हर सब्जेक्ट ज्यादातर आपका कवर इसमें हो जाता है। तो यहां से आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाती है, लेकिन इससे काम नहीं चलता क्योंकि आजकल एग्जाम का लेवल जो है वो बढ़ गया है। तो वहां पर आप लोग इन सोर्सेस को भी फॉलो कर सकते हो। एज वेल एज आपको बताना चाहता हूं कि कुछ आपकी जो ऑथोराइज्ड बुक है, अब ये ऑथोराइज्ड बुक क्या हो सकती है, इससे पहले ये जो आपकी बुक मैंने अभी नाम लिया था जिनका, जैसे Agriculture एट ए ग्लांस है, ट्रेजर ऑफ Agriculture है, बेसिक Agriculture है या फिर फंडामेंटल ऑफ Agriculture है, तो मैं सबसे पहले इन दोनों की बुक की रिकमेंडेशन जरूर दूंगा आप लोगों को, ये बुक आप लोग जरूर पढ़े। इसके अलावा इनमें से आप लोग कोई भी तीनों में से एक बुक को आप चूज कर सकते हो और उससे आपका काम चल जाएगा। लेकिन यहां पर आपकी आती है मेजर और आपकी जो है हाईली रिकमेंडेड बुक्स, जिनको हम लोग बोलते हैं ऑथोराइज्ड बुक, है ना, ये और यही वो बुक होती है जिनको हम लोग बाद में एज ए आपके ऑथेंटिक सोर्स की फॉर्म में यूज कर सकते हैं अगर हमारा क्वेश्चन गलत हो जाता है तो भी। जैसे आपकी हैंडबुक ऑफ Agriculture है, ये ओवरऑल आपके Agriculture की बेसिक अंडरस्टैंडिंग, जनरल Agriculture का जो पार्ट है उसको आपका कवर करने में हेल्प करती है। उसके बाद में बारी आती है Soil Science की बुक, इंट्रोडक्टरी Soil Science जो हमारी डी के दास के द्वारा है, या फंडामेंटल ऑफ Soil Science, दोनों में से एक बुक को आप लोग किसी को भी परचेज कर सकते हो। और आपका Modern Concept of Agronomy, handbook of Agriculture. लेकिन सबसे बड़ी समस्या क्या है कि इन बुक्स के अंदर कंटेंट है बहुत ज्यादा, किताबें महंगी भी बहुत ज्यादा होती है और सारी किताबों को पढ़ने के लिए ना तो हमारे पास समय होता है, और अगर हम लोग इनको पढ़ने बैठ भी जाएंगे तो भी हमारे पास समय नहीं मिल पाएगा और हर एक बुक को अच्छे से कवर करके दो से तीन बार रिवाइज नहीं कर पाएंगे। ये सबसे बड़ी समस्या होती है क्योंकि आपके सामने इतनी बुक्स नहीं है, ये बुक्स आप लोग देखते जाइएगा। अब Field Crops प्रोडक्शन के लिए वॉल्यूम वन और वॉल्यूम टू दो बुक्स हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की, आईसीआर के द्वारा बुक्स हैं। और इसके बाद में बारी आती है जी प्रिंसिपल ऑफ एग्रोनॉमी और Agrometeorology की किताब की, यहां पर जो एस आर रेड्डी के द्वारा बुक लिखी गई है, इन दोनों बुक्स को आप लोग फॉलो कर सकते हो। नेक्स्ट हमारी बारी आती है जी आपकी Agriculture Engineering के लिए handbook of Agriculture Engineering, entomology जो आपका प्लांट प्रोटेक्शन का पार्ट है उसमें टेक्स्ट बुक ऑफ एंटोमोलॉजी और इसके साथ में यहां पर pest of storage grain and their management, ये भी आपकी बुक है। और नेक्स्ट हमारा पार्ट है वीड साइंस एंड मैनेजमेंट और प्लांट साइंस जो आपकी प्लांट प्रोटेक्शन का अगेन आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसमें आर एस सिंह की ये बुक आपका ग्रंथ माना जाता है आपके Plant Pathology के लिए। फिर हमारी बारी आती है जी यहां पर Agriculture Economics के लिए और आपका handbook of fisheries and aquaculture, और नेक्स्ट आपका fundamental of genetics and Plant Breeding और Agriculture करंट अफेयर। अब देखो यहां पर आप लोग इन सभी कंटेंट को देखोगे तो माइंड में टेंशन होना स्टार्ट हो जाएगा कि इतनी बुक्स को कैसे पढ़ेंगे। और वाकई में ये बहुत बड़ा एक आपके माइंड के अंदर एक सबसे बड़ा इल्यूजन होता है कि हम जैसे ही इन बुक्स को देखते हैं तो माइंड में घबराहट पैदा होती है कि यार इतना कंटेंट कैसे पढ़ सकते हैं, इतना कंटेंट पढ़ने के लिए तो टाइम भी नहीं होता, और वाकई में ये सर शायद बेवकूफ बना रहे होंगे। नहीं भाई देखो, एक्चुअल में मैं आपको कोई बेवकूफ नहीं बना रहा हूं और ना ही मैं आपके सामने कोई ऐसी बात करना चाहूंगा जिससे आपको यहां पर जो है फ्रस्ट्रेशन हो या फिर आपको जो है माइंड में प्रॉब्लम आए। लेकिन मैं आपके सामने एक रियलिटी रखना चाहता हूं कि यहां पर हो क्या रहा है, इस चीज को समझो। क्योंकि एक्चुअली में क्या होता है, आप जब जितने भी एग्जाम जो मैंने अभी आपके सामने रखे थे उन एग्जाम को जब देने जाओगे तो उन एग्जाम को देने के बाद आपको पता चलेगा कि यहां पर जो क्वेश्चन है वो कभी किसी बुक में से आ जाता है, कभी किसी बुक में से आ जाता है, कभी कहीं से वो कवर हो जाता है। तो हम इनको एक साथ में कवर कैसे कर पाए? तो इनके लिए वही बात आती है कि यार इन अलग अलग बुक्स को पढ़ ले। लेकिन मैं आपको इन अलग अलग बुक्स को रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं आपको यह रिकमेंडेशन जरूर दूंगा कि या तो आप अपने बेस पर पढ़ रहे हो और किसी भी कोचिंग वगैरह का सहारा नहीं लेना चाहते हो तो आपको जो तीन वेबसाइट के लिंक बताए थे आप उन तीनों वेबसाइट के ऊपर रिलाई करके हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हो और मैक्सिमम क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। लेकिन उसके बाद में बारी आती है कि सर हमें उन वेबसाइट्स के ऊपर भी जब जाते हैं तो बड़ा कंपाइल्ड और एक कॉम्प्लेक्स कंटेंट हमारे सामने आ जाता है और उसको एक प्रकार से कंपाइल करके और हमारे लिए उनको निकालना बड़ा आसान नहीं होता है। और वही बात आपके साथ जो है बहुत सारे कोचिंग्स भी कर रही है, क्या कर रहे हैं वो सेम कंटेंट कॉपी पेस्ट करके आपको प्रोवाइड करवा देते हैं और आप लोग सोचते हैं कि ये हमारे सामने सारा कंटेंट आ गया कंपाइल फॉर्म में और अब हमारे लिए काम आसान हो गया। लेकिन फिर वही बात है कि वो उन चीजों में उन चीजों को छोड़ देते हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। अब यही चीज आपके लिए समझनी है कि इन बुक्स में आपका कंटेंट बहुत अच्छा होता है और उस कंटेंट को कंपाइल करना एक बड़े लेवल पर वो बहुत जरूरी होता है और वही सब कंपाइल करके एक प्रकार से आप अपने लेवल पर अगर तैयारी करते हो तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्रैक कर पाते हो। और चाहे वो वेबसाइट का कंटेंट निकाल लो, चाहे आप इनमें से निकाल लो, ये आपके लिए मैं बोलूंगा कि रामबाण साबित हो जाएगा और आप अपने एग्जाम को वाकई में क्रैक कर पाओगे, ये मेरा वादा है आपसे। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यह है कि ये तभी कर सकते हो आप लोग जब आप लोग जो है थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर में हो या जस्ट आपने BSc Agriculture किया है। लेकिन अगर आप लोग दो साल हो चुका है BSc Agriculture किए हुए और उसके बाद में आप लगातार तैयारी भी कर रहे थे, तो अब मैं क्या करूं, क्या ये पॉसिबल है कि इतना कंटेंट मैं रिवाइज कर पाऊं, पढ़ पाऊं या इतना समस्या मैं निकाल पाऊं? तो नहीं, मैं आपको फिर रिकमेंड करूंगा कि आप किसी भी प्रकार से किसी कोचिंग के साथ या फिर हमारे साथ भी आप लोग जुड़ सकते हो, जहां पर हम लोग इन सभी कंटेंट का जो मैंने अभी आपके सामने नाम लिया है ये सारा कंटेंट हमारे पास प्रेजेंट है और इन कंटेंट को ही हम लोग कंपाइल करके ये बुक्स आपके सामने है जिनको हमने क्या किया है आपका कंपाइल करके बनाया हुआ है। जैसे आपकी Agriculture टेबल की बुक है, इसको इतना कंपाइल कर दिया, इतनी टेबल्स हमने यहां पर बना ली कि मैक्सिमम Agriculture का जो जनरल Agriculture का कंटेंट है वो इसमें सारा आपका एक ही बुक में आ जाता है। तो आपको हेल्प मिली कि नहीं मिली, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट साबित होता है। उसी प्रकार से आपकी Agriculture करंट अफेयर, अब आपको Agriculture करंट अफेयर जो है वो आपको अलग-अलग वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, अलग-अलग पीडीएफ ओपन करनी पड़ेगी और इनको आप निकाल भी नहीं पाते हो। कई बार हम लोग सौ एक डेढ़ सौ पेज के ऊपर रिलाई करके हम लोग सोचते हैं कि एग्जाम हो गया। नहीं, आपको बताना चाहता हूं कि जब Agriculture Exams में करंट अफेयर की बारी आती है तो हम लोग हमेशा इन चीजों को इग्नोर कर देते हैं।
दो चार नंबर हमारे वहां से फिक्स होते हैं NABARD के अंदर, एएफओ के अंदर, लेकिन हम लोग वही गलती वहां पर दोहराते हैं। क्या दोहराते हैं कि हम सोचते हैं कि यार इसका तो कोई दिक्कत नहीं, दो क्वेश्चन छोड़ देंगे, तीन क्वेश्चन छोड़ देंगे, लेकिन वो आपका कहीं ना कहीं जनरल Agriculture को भी कवर करता है, करंट अफेयर को भी कवर करता है, और वही हमारी समझ नहीं बन पाती है कि Agriculture करंट अफेयर क्या होता है। हम केवल फैक्ट और डेटा को Agriculture करंट अफेयर मानते हैं, लेकिन मेरा यह मानना है कि Agriculture करंट अफेयर का मतलब केवल इतना ही नहीं है। हमारे प्रीवियस के अंदर भी अगर Agriculture के द्वारा कोई एक्सटेंशन प्रोग्राम लगा, चलाए गए थे तो वो भी आपका Agriculture करंट अफेयर का ही पार्ट होता है। इसके अलावा गवर्नमेंट ने जो भी स्टेप लिए हैं आपके फार्मर को बूस्टअप करने के लिए, वो भी आपका करंट अफेयर का पार्ट होता है। गवर्नमेंट लगातार पिछले कई सालों से ऐसा क्या कर रही है जो आपके Farmers को हेल्प कर सके, तो वो भी आपका करंट अफेयर का पार्ट आ जाता है। क्यों आ जाता है? क्योंकि लगातार गवर्नमेंट उन चीजों को अभी फोकस कर रही है, लेकिन उनमें से कुछ हाईलाइटेड चीजें जो अभी रिसेंट हो रही हैं उन पर क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ जाते हैं, और इसीलिए हम उनको Agriculture करंट अफेयर का पार्ट मानते हैं। तो हमारी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो ये करंट अफेयर का पार्ट हमारे लिए निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूं कि करंट अफेयर को पढ़ना एक आपका जादू है। करंट अफेयर को पढ़ना इज नॉट जस्ट लाइक कि हाँ हम लोगों ने केवल और केवल दो चार कंटेंट को पढ़ा और काम हो गया। नहीं, मेरा मानना यह है कि करंट अफेयर आपका ऐसा पार्ट है जिसको आप अगर थोड़ा सा भी इंटरेस्टिंगली देखोगे तो आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। रिसेंट गवर्नमेंट के जो आपकी स्कीम है वो भी समझ में आ जाएंगी, और गवर्नमेंट अभी प्रेजेंट टाइम में क्या प्लान कर रही है फार्मर को इनकम को इंप्रूव करने के लिए, और पिछले कई सालों में ऐसा क्या किया जिससे इनकम बूस्टअप हो पाई, वो सारी चीजें आपकी करंट अफेयर का पार्ट रहती है। समझ में आ गया? हाँ बिल्कुल, हमारा करंट का मतलब होता है रिसेंट जो चल रहा है, ये बात मैं समझता हूं, और आप लोग भी बोलोगे इस बात को कि सर आप लोग बेवकूफ क्यों बना रहे हो। मैं बेवकूफ नहीं बना रहा हूं, मैं वो बात बोल रहा हूं कि जो आपके प्रीवियस फैक्ट्स हैं वो भी हमारा इसके अंदर कई बार अटैच होकर उसके साथ मिसलेनियस फॉर्म में आ जाता है और फिर हम लोग उसको नहीं मान पाते हैं। तो मेरा ये मानना है कि आप लोग अगर इन कंटेंट को पढ़ते हो, आप लोग इन बुक्स के ऊपर रिलाई करते हो, तो ये भी मेरा वादा है कि यहां से भी आपका मैक्सिमम पार्ट कवर है हो जाता है। और इसके साथ में इसी चीज को, प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए हम लोग Complete Agriculture का एक फाउंडेशन जो बिगिनर कोर्स है और एक एडवांस कोर्स है, दो कोर्स हम लोग लेकर आ रहे हैं। इसमें आपका Complete Agriculture, जितने भी आपके ये सब्जेक्ट थे, ये सारे सब्जेक्ट हम लोग शुरू से लेके अंत तक कवर करेंगे एज ए बिगिनर फॉर्म में और एज ए एडवांस फॉर्म में। बोलोगे सर बिगिनर फॉर्म में कैसे और एडवांस फॉर्म में कैसे? देखो, जो बच्चे थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर या फिर अभी ग्रेजुएशन हुआ है उन लोगों के लिए मैं बिगिनर कोर्स को रिकमेंड करूंगा, और जिन लोगों को एक साल दो साल तैयारी करते हो चुके हैं उनको मैं एडवांस कोर्स रिकमेंड करूंगा, अगर उन लोगों की कुछ हद तक अपना कंटेंट पढ़ा हुआ है तो। और आप इन कंटेंट, इन कोर्सेज को ज्वाइन करके, ये मेरा वादा है कि आप यहां पर अपनी जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग है और हर एक एग्जाम की जो समझ है वो इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना लोगे कि आपका वो एग्जाम आसानी से निकल जाएगा। और यही आपके लिए हम लोग ना कि केवल एक टीचर करता है, बल्कि सभी टीचर्स आपके लिए फंडामेंटली एक कंटेंट तैयार करते हैं और आपको एडवांस तक गाइड करते हैं कि कैसे इस एग्जाम को निकाला जा सकता है, जो कि आपके लिए बहुत जरूरी होता है। और साथ में आपको प्रैक्टिस हम लोग करवाते हैं। हमारी सबसे बड़ी जो आपकी एक प्रकार से स्ट्रेंथ और हमारा जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है वो यही है कि हम आपके हर एक बच्चे को पर्सनली हर बच्चे को गाइड करते हैं कि कैसे आप लोग एग्जाम को निकाल सकते हो, और अगर आपके साथ कोई प्रॉब्लम आती है तो हम पर्सनली आपको हेल्प करते हैं कि भाई आपकी यहां पर यह समस्या है, और आपको टेस्ट देते टाइम यह भी बताया जाता है कि ये टॉपिक में अगर आपकी ये समस्या है तो उसको आप कैसे निकाल सकते हो, इन टॉपिक को आप लोग कैसे क्रैक कर सकते हो। और इन टॉपिक पे हमें इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी है क्योंकि हमने आपके पिछले 5, 10, 15 साल के अंदर जितने भी एग्जाम हुए, चाहे वो स्टेट एग्जाम थे, सेंटर एग्जाम थे, एमएससी एंट्रेंस एग्जाम थे, सबको कंपाइल अप करके एक आपका ऐसा मतलब पोथा तैयार कर लिया, ऐसा कंटेंट तैयार कर लिया कि जिससे आपका कोई भी एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो आपका 100% कवर हो जाता है। तो उसी के लिए, क्योंकि आपको तो उस एग्जाम के क्रैक करने के लिए 65 टू 70% नंबर चाहिए, लेकिन हम आपका कोशिश करते हैं कि 85% क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जो आते हैं उनको कवर कर पाए, और अप टू 100% तक कई बार वो क्वेश्चंस कवर हो जाते हैं, जो कि हमारे लिए यहां पर इन कंटेंट को जो मैंने आपको दिखाए थे, चाहे वो हैंडबुक ऑफ Agriculture थी, Horticulture थी, या फिर हमारा पेस्ट एंड पेस्ट की बुक थी, उन सभी बुक्स का एक कंपाइल कंटेंट आपको दिया जाता है और जिससे आपको एग्जाम को क्रैक करने में क्या मिलती है, हेल्प मिलती है। और यही अगर हम बात करें तो आपके इस एग्जाम के साथ ये जरूरी नहीं है कि आप लोग इन कंप्लीट कोर्स को ही ज्वाइन करो। अगर आपको हरियाणा एडीओ, जिसे रिसेंटली आपका 14 अक्टूबर को नया बैच स्टार्ट हो रहा है, या फिर आपका एफसीआई का बैच स्टार्ट हो रहा है, आप इनको भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर आपके एक पर्टिकुलर एग्जाम स्पेसिफिक हम लोग आपको गाइड करते हैं कि कैसे इन एग्जाम को क्रैक किया जा सकता है। तो आपको ये एग्जाम क्रैक करने में हम आपको 100% आपकी जो एक्सपीरियंस फैकल्टीज है वो आपको गाइड करती हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्लेटफॉर्म के ऊपर, और बहुत ही माइनर फीस के साथ। और ये आपका जो कंप्लीट Agriculture का कोर्स है, इसमें सभी एग्जाम की फीस को एक प्रकार से ये मान लो कि एक एग्जाम की फीस के अंदर आपके सारे एग्जाम क्रैक होने वाले हैं जो आपको 100% एफर्ट करते हैं। उम्मीद है कि ये आप लोग अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप इन पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, या फिर आपके डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिए गए हैं, वहां पर भी आप लोग जाकर देख सकते हो और आप इन कोर्सेज के अंदर एनरोल कर सकते हो। और ये टाइम बहुत जल्दी निकल जाता है, याद रखना। और हम लोग ये जो कोर्स आपके लिए लेकर आ रहे हैं, एक एक साल के लिए ये कोर्स है, और इनमें आपको लगातार हेल्प करेंगे कि कैसे आप लोग जो है एग्जाम को क्रैक कर सकते हो, कहां पर आपकी प्रॉब्लम आती है, और आपका एक साल तक एग्जाम नहीं आता है, ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है, क्योंकि आपको पता है हर साल एग्जाम आते ही आते हैं। और इन प्रकार से आपके एग्जाम के अंदर हम लोग क्रैक कर पाते हैं, क्योंकि जरूरी यही होता है कि प्रैक्टिस करो, 100% एफर्ट दो और इन एग्जाम को क्रैक करो। और इसके अलावा अगर आपका कोई डाउट है, कोई कमेंट है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। उन डाउट्स को मैं डेफिनेटली कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट वीडियोस के अंदर आपके साथ डिस्कस कर सकूं। और इसी प्रकार से आप लोगों के लिए बेस्ट ऑफ लक। अगर आप लोग सेल्फ स्टडी भी करना चाहते हो तो उसके लिए भी मैंने गाइड कर दिया कि कहां से आप लोग पढ़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक आपको मिल जाएंगे, वो भी आप लोग आराम से देख सकते हो। उम्मीद है कि आपको पूरा सेशन हेल्प करेगा। और अगर आपको किसी प्रकार का कोई और भी डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी आप लोग जरूर बताइएगा। Thank you so much, have a great day. जय हिंद, जय भारत।